जैसा कि आप सब जान चुके हैं, क्रिस्टल जालकों में जब अवयवी परमाणुओं की पैकिंग होती है तो अवयवी परमाणु क्रिस्टल जालक का संपूर्ण आयतन नहीं घेरते, उसमें कुछ स्थान रिक्त रहता है। तो क्रिस्टल जालक में या इकाई कोशिका में अवयवी परमाणुओं के द्वारा जितना स्थान घेरा जाता है उसे हम इकाई कोशिका की संकुलन क्षमता या पैकिंग फ्रैक्शन कहते हैं। भिन्न-भिन्न इकाई कोशिकाओं या भिन्न-भिन्न जालकों में पैकिंग फ्रैक्शन अलग-अलग होती है। आज हम घनीय जालक तंत्र में इसकी जो तीन इकाइयां हैं, यानी कि सरल घनीय, फलक केंद्रीय घनीय तथा अंतः केंद्रीय घनीय, इन तीनों की संकुलन क्षमता को जानेंगे। संकुलन क्षमता जानने के लिए हम सबसे पहले शुरू करते हैं सरल घनीय जालक तंत्र से, यानी कि एस सी सी से। संकुलन क्षमता ज्ञात करने के लिए हम इसे तीन भागों में बांट लेते हैं। सबसे पहले हम यूनिट सेल में परमाणुओं की संख्या ज्ञात करेंगे। इसके बाद हम ज्ञात करेंगे कि परमाणु त्रिज्या तथा कोर लंबाई में क्या संबंध होता है और इसके बाद हम ज्ञात करेंगे संकुलन क्षमता। तो सबसे पहले हम यूनिट सेल में परमाणुओं की संख्या ज्ञात करते हैं। यूनिट सेल में जैसे कि आप जानते हैं, यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है सरल घनी यूनिट सेल। सरल घनी यूनिट सेल में जो परमाणु होते हैं केवल कॉर्नर पर उपस्थित होते हैं और कॉर्नर पर उपस्थित परमाणु यूनिट सेल के आयतन में अपने एक बटे आठवें हिस्से का योगदान देता है। तो कुल कणों की संख्या कितनी होगी? Eight into one by eight is equal to one. इस तरह से एक इकाई कोशिका में एक परमाणु के द्वारा जो घेरा गया आयतन होगा वो एक गोले के आयतन के बराबर होगा और एक गोले का आयतन का सूत्र क्या होता है? Four by three pi r cube. तो इस तरह से हम गोले का आयतन ज्ञात कर लेंगे। इसके बाद हम देखते हैं परमाणु त्रिज्या और किनारों की लंबाई में संबंध। जैसे कि आप देख रहे हैं सरल घनी यूनिट सेल में जो कॉर्नर पर उपस्थित परमाणु हैं वो एक दूसरे के संपर्क में हैं और यदि हमें इन परमाणुओं की त्रिज्या ज्ञात हो जाए तो हम उससे परमाणु का आयतन ज्ञात कर सकते हैं। और यहाँ पर अब देखिए दो परमाणु की ये जो त्रिज्या है वो एज लेंथ यानी कि कोर लंबाई जिसे हम ए नाम देते हैं उसके बराबर है। और इसी तरह से चूंकि सरल घनी जो अ, इकाई कोशिका होगी उसमें सभी जो एज लेंथ होती है यानी कि ए एक दूसरे के बराबर होती है। तो इस तरह से यानी कि एज लेंथ बराबर यदि ए है तथा गोले की त्रिज्या यदि आर है, तो इस तरह से सरल घनी संरचना के लिए जो एज लेंथ यानी कि ए किसके बराबर होगी, टू are के बराबर होगी और इस तरह से आर बराबर हो जाएगा ए बाई टू और इस तरह से हम आर की गणना कर पाएंगे। अब इसके बाद हम देखते हैं संकुलन क्षमता ज्ञात करना। तो संकुलन क्षमता पैकिंग फ्रैक्शन का सूत्र होगा परमाणु के द्वारा घेरा गया आयतन या परमाणु का आयतन बाय घनी एकक कोशिका का कुल आयतन। तो यहाँ पर चूंकि एक ही परमाणु है तो परमाणु का आयतन हो जाए के लिए हम एक लिख देंगे और into four by three pi r cube और बाय हो जाएगा यूनिट सेल का आयतन जो कि ए क्यूब के बराबर होगा। तो इस तरह से इकाई कोशिका का आयतन हम निकालेंगे, वो A into A into A यानी कि लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित ऊंचाई होगी, तो कुल आयतन हो जाएगा ए क्यूब के। इस तरह से packing fraction is equal to one into four by three pi r cube by A का क्यूब और चूंकि हमने ए का मान निकाला है A is equal to two R और इस तरह से हम इसका मान यहाँ पर रख देंगे तो हमें मिल जाएगा one into four by three pi r cube by two r whole cube और चूंकि हमें प्रतिशत निकालना है इसलिए हम इसमें गुणा कर देते हैं सौ का। अब हम देखें कि सबसे पहले हम टू आर क्यूब को सॉल्व करें तो इसका किस तरह से होगा, ये two r into two r into two r. तो यहाँ पर अब देखें ये हो जाएगा एट आर क्यूब के और इस तरह से अभी अभी कैंसिल कर देते हैं तो ये देखेंगे r cube r cube cancel हो जाएगा, यहाँ पर फोर और एट कैंसिल हो जाएंगे, है ना, यहाँ पर टू आ जाएगा और इसके बाद जो हमारे पास समीकरण मिलेगा वो हमारे पास बचेगा pi by six into hundred और हम जानते हैं पाई की वैल्यू क्या होती है थ्री पॉइंट वन फोर, तो वहाँ पर हम रख देंगे three point one four by six into hundred और हमारे पास प्रतिशत निकल आएगा फिफ्टी टू पॉइंट थ्री। तो इस तरह से सरल घनी यूनिट सेल है ना, सरल घनी एकक कोशिका की जो संकुलन क्षमता होती है वो होती है फिफ्टी टू पॉइंट थ्री और इस तरह से बाकी का जो शेष भाग है यानी कि forty seven point seven percent जो होता है वह रिक्त होता है। अब हम देखते हैं फलक केंद्रीय घनी जालक यानी कि एफसीसी संरचना की संकुलन क्षमता।
एफसीसी संरचना की संकुलन क्षमता के लिए सबसे पहले हम यूनिट सेल में अणुओं की संख्या की गणना करते हैं। अब हम जानते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं, ये फलक केंद्रीय यूनिट सेल में जो कण हैं वो कोनों पर उपस्थित रहते हैं और साथ ही साथ प्रत्येक फलक पर उपस्थित रहते हैं। यदि हम यहाँ पर कुल कण गिने तो ये हो जाएगा eight into one by eight is equal to one, जो कि कोनों के कणों की संख्या होगी, और साथ ही जो फेस पर उपस्थित हैं, फलक पर उपस्थित गोले हैं, उनके लिए हो जाएगा six into one by two is equal to three, यानी कि कुल गोलों की या परमाणुओं की संख्या हो गई चार। अब हम ज्ञात करते हैं फलक केंद्रीय घनी जालक सिस्टम के लिए परमाणु त्रिज्या और ए यानी कि एज लेंथ में संबंध, किनारों में क्या संबंध होगा। तो यहाँ पर हम एक फलक ले लेते हैं, ये फलक है ए बी सी डी। अब आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर जो कॉर्नर पर उपस्थित परमाणु हैं वो मध्य में उपस्थित, फलक पर उपस्थित जो परमाणु हैं उनके संपर्क में है, और इसलिए हमें यहाँ पर ए से लेकर सी तक की जो दूरी है ये हमें लंबाई है पता करनी होगी। और आप देख रहे हैं कि ए सी की जो लंबाई है ये एक कॉर्नर वाले गोले के त्रिज्या प्लस बीच वाले जो गोले के पूरे व्यास यानी कि टू are और किनारे वाले गोले की त्रिज्या के बराबर है, यानी कि ए सी आपकी, जिसे हम बी नाम दे देते हैं क्योंकि आपकी बाकी के जो ए बी और सी बी सी इनकी लंबाई जो कोर लंबाई है वो ए के बराबर है, तो ए सी को हम बी नाम दे देते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो बी होगी वो फोर are के बराबर होगी, जबकि दोनों ए जो हैं वो टू are के बराबर होंगे। इस तरह से अब हम यहाँ पर ए सी की लंबाई ज्ञात करते हैं और ए सी की लंबाई ज्ञात करने के लिए हमें चूंकि एक समकोण बनाना होगा, क्योंकि ये क्या है, यह फलक पर उपस्थित विकर्ण है और विकर्ण की लंबाई ज्ञात करने के लिए हमें पाइथागोरस प्रमेय का उपयोग करना होगा, जिसमें हम इस तरह से एक समकोण त्रिभुज बना लेते हैं। अब समकोण त्रिभुज ए बी सी में हम यदि ए सी स्क्वायर बराबर लें तो ये किसके बराबर हो जाएगा, ए बी के स्क्वायर के और प्लस बी सी के स्क्वायर के। तो इस तरह से यदि हम ए सी स्क्वायर को, ए सी को हमने बी माना है तो ये हो जाएगा B square is equal to A square plus A square, या जिसे हम लिख सकते हैं B square is equal to two A square, या बी इज इक्वल टू हो जाएगा रूट टू इंटू ए।
और इस तरह से चूंकि हमने निकाला है b is equal to four R, तो यहाँ पर हम लिख देंगे b की जगह पर फोर आर और ये हो जाएगा is equal to root two A. तो इस तरह से यहाँ पर भी हमने आर की वैल्यू यहाँ पर और इस तरह से a यदि हम लें तो ये निकाल लेंगे, a बराबर हो जाएगा four R by root two. तो यहाँ पर भी हमने a की वैल्यू निकाल ली है। अब इसके बाद हम पैकिंग फ्रैक्शन के सूत्र में इसको रखकर पैकिंग फ्रैक्शन ज्ञात करेंगे। और इस तरह से फलक केंद्रित घनी कोशिका की जो संपूर्ण आयतन होगा यानी कि ए क्यूब, ये किसके बराबर होगा? ए क्यूब बराबर होगा four I by root two का होल क्यूब, और जिसे हम सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा हमें sixty four R cube by two root two. और इस मान को हम पैकिंग फ्रैक्शन में रखकर पैकिंग क्षमता निकाल सकते हैं। तो इस तरह से इसको हम रखते हैं। तो P F is equal to होगा, चूंकि यहाँ पर फलक केंद्रीय घनी जालक में कणों की संख्या चार होती है और इसलिए हमें चार गोलों का आयतन निकालना होगा। तो इस तरह से हम पैकिंग फ्रैक्शन में लिखेंगे four into four by three pi R cube by A cube into hundred. हम ए क्यूब का मान रख देते हैं तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा four into four by three pi R cube by sixty four R cube by two root two, और टू रूट टू चूंकि नीचे है ये ऊपर चला जाएगा और यहाँ हो जाएगा इंटू हंड्रेड। अब यहाँ पर हम देखें कि कौन-कौन सी चीज़ें एक दूसरे से कैंसिल हो जाती हैं। तो यहाँ पर हम देखें R three R three cancel हो जाएगा, उसके बाद फोर से सिक्सटी फोर भी कैंसिल हो जाएगा, है ना, और यहाँ पर टू से भी एट कैंसिल हो जाएगा। और इस तरह से जब हम कैंसिल कर लेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू मिलेगी वो हो जाएगी root two into pi by six into hundred. अब यहाँ पर, यहाँ पर रूट टू और पाई की वैल्यू हम रख देते हैं, तो रूट टू की वैल्यू होती है one point four one four और यहाँ पर पाई की वैल्यू होती है थ्री पॉइंट वन फोर। तो यहाँ पर वैल्यू रख देते हैं हम, तो ये हो जाएगा one point four one four into three point one four by six into hundred, और इसको सॉल्व करेंगे तो हमको मिलेगा सेवेंटी फोर परसेंट। तो इस तरह से जो फलक केंद्रीय घनी कोशिका होती है उसकी पैकिंग फ्रैक्शन मिलती है सेवेंटी फोर परसेंट।
अब इसके बाद हम निकालते हैं अंतःकेंद्रीय घनी जालक यानी कि बीसीसी में की संकुलन क्षमता कैसी होती है। तो इसके लिए भी सबसे पहले हम निकालेंगे यूनिट सेल में कणों की संख्या। आप जानते हैं कि जो अंतःकेंद्रीय घनी सेल होता है उसमें कॉर्नर पर उपस्थित होने के साथ ही साथ जो एक परमाणु होता है वह यूनिट सेल के केंद्र पर उपस्थित होता है। तो यानी कि जो कुल कणों की संख्या हो जाती है eight into one by eight is equal to one, और जो बॉडी के सेंटर में उपस्थित एक कण है तो उसमें one plus one is equal to two. तो यहाँ पर जो गोलों के द्वारा घेरा गया आयतन होगा वो दो गोले के आयतन के बराबर होगा। अब इसके बाद हम निकालते हैं परमाणु त्रिज्या तथा एज लेंथ में संबंध। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं एक अंतःकेंद्रीय घनी कोशिका की संरचना। यहाँ पर आप देखते हैं कि जो अंतःकेंद्रीय घनी कोशिका होती है उसमें जो कॉर्नर के एटम होते हैं एक दूसरे के संपर्क में नहीं होते, लेकिन ये जो बॉडी सेंटर पर जो उपस्थित परमाणु होता है उसके संपर्क में होते हैं। तो इस यदि हमें आर निकालना है तो उसके लिए हमें एक बॉडी डायगोनल खींचना होगा जो कि किनारे के एक फेस पर उपस्थित कॉर्नर और सामने वाले फेस पर उपस्थित कॉर्नर एटम के साथ साथ बीच में जो केंद्र में उपस्थित केंद्र कॉर्नर है उन सबको एक दूसरे से मिलाते हुए। और इस तरह से हम देखेंगे कि ये जो हमें यदि हम यहाँ पर दो फेस ले लें ए बी सी डी और पीछे वाला फेस ले लें ई एफ जी एच, तो ये दोनों में जो एक जो कॉर्नर होगा वो ए पॉइंट पर आपको दिखाई दे रहा है, जो दूसरा गोला होगा कॉर्नर का वो एफ पॉइंट पर उपस्थित है, यानी कि सामने वाले फेस पर उपस्थित है, जबकि बीच वाला जो परमाणु होगा वो मध्य में उपस्थित है। अब हम यहाँ पर ए से लेकर एफ तक एक जो लंबाई खींचते हैं तो वो यहाँ पर काय विकर्ण या फिर जिसे हम बॉडी डायगोनल कहेंगे वो प्राप्त होती है। और यदि इसकी लंबाई हमें पता हो जाए तो हम गोले का जो संपूर्ण आयतन परमाणुओं के द्वारा घेरा गया है वो ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इसका जो ए एफ की लंबाई होगी, यहाँ पर भी देखें तो ये एक आर कॉर्नर वाले गोले के बीच वाले का टू are और जो फिर से कॉर्नर वाला जो गोला है उसके आर के योग के बराबर होगी, यानी कि यहाँ पर भी ये फोर are के बराबर होगी। अब यदि हम इसको समकोण त्रिभुज में रखते हुए हम ए एफ जिसे हम सी नाम दे देते हैं की लंबाई ज्ञात करनी है तो हमें फिर से यहाँ पर आप एक समकोण त्रिभुज बनाना होगा। तो यहाँ पर हम एक समकोण त्रिभुज बनाते हैं ए एफ और डी। यहाँ पर आप देखेंगे कि ए और डी की जो लंबाई है वो ए है और एफ और डी यहाँ पर ये फिर से एक फेस डायगोनल है, है ना, यहाँ पर फलक विकर्ण है जिसे हमने पी नाम दिया हुआ है, और यहाँ पर ए एफ जो है उसे हम सी नाम देते हैं। तो यदि हम समकोण त्रिभुज ए एफ डी में दें तो A F square is equal to A D square plus F B square हमें ज्ञात करना होगा। यहाँ पर आप देखें कि यानी कि जैसे हम लिख सकते हैं C square is equal to A square plus B का स्क्वायर। यहाँ पर बी का स्क्वायर जो कि एक फिर से फलक विकर्ण है, इसकी वैल्यू हमें ज्ञात करनी होगी। तो इसके लिए हमें एक फिर से एक समकोण त्रिभुज खींचना होगा जो कि होगा आपका एफ ई डी के बराबर, और एफ ई डी से हम बी की लंबाई ज्ञात करेंगे। तो इसलिए हम लिख सकते हैं एफ डी का square is equal to F E का स्क्वायर प्लस ई डी का स्क्वायर, और या जिसे हम लिख सकते हैं बी का square is equal to A का स्क्वायर प्लस ए का स्क्वायर, और इसलिए यहाँ पर आप बी का स्क्वायर बराबर टू ए बी भी लिख सकते हैं, और इसके बाद बी स्क्वायर है ना, या बी इज इक्वल टू आप यहाँ पर रूट टू ए लिख सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर हमें बी की वैल्यू पता हो गई रूट ए, और इस वैल्यू को अब हम अपने जो पहले वाले समीकरण है उसमें रखते हैं। C square is equal to A square plus root two A का होल स्क्वायर है ना, यहाँ पर हमने रख दी बी की वैल्यू। अब हम जानते हैं कि root two into root two is equal to two लिख सकते हैं, है ना, तो यहाँ पर हम उसका मान रख देते हैं C square is equal to A square plus two A square, यहाँ पर हो गया। तो सी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ पर दोनों को जोड़ दें तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा C square is equal to three A square भी इसको लिख सकते हैं। तो सी इज इक्वल टू हो जाएगा रूट थ्री ए, और इस तरह हमें सी की वैल्यू प्राप्त हो गई। अब जो सी है वो वास्तव में बॉडी डायगोनल है और जिसकी लंबाई हमने निकाली है फोर आर, तो इस तरह से four R is equal to हो जाएगा रूट थ्री ए, यहाँ पर हम सी के वैल्यू रख सकते हैं। अब इस तरह से ए इज इक्वल टू हमें क्या मिल जाएगा, four R by root three, या इसी को जब हम एकक कोशिका के आयतन ए क्यूब निकालेंगे तो ये वैल्यू हो जाएगी A cube is equal to four R by root three का होल क्यूब, और ये वैल्यू मिलेगी हमें sixty four R by root three का क्यूब। अब आप जानते हैं कि रूट थ्री का क्यूब यानी कि root three into root three into root three, जिसको हम थ्री रूट थ्री भी लिख सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर हमें जो वैल्यू मिली वो हो जाएगी A cube is equal to sixty four R by three root three.
और इस तरह से हम इसको आपके संकुलन क्षमता ज्ञात करने के लिए अब सूत्र में रखते हैं। क्योंकि यहाँ पर अंतःकेंद्रीय घनी कोशिका में कणों की संख्या दो होती है तो यहाँ पर हम लिखेंगे दो गुणित गोलों के द्वारा घेरा गया कुल आयतन बटे या इसमें लिखेंगे कुल इकाई कोशिका का आयतन, और यहाँ पर हम सभी वैल्यू रख देंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा two into four by three pi r cube by sixty four r by three root three का होल क्यूब। और इस तरह से ये इंटू, इसमें क्योंकि हमें परसेंट निकालना है तो हम कर देंगे इंटू हंड्रेड। अब यहाँ पर चूंकि रूट थ्री रूट थ्री जो है वो ऊपर चला जाएगा, तो यहाँ पर आ, हमारे पास जो इक्वेशन मिलेगा वो हो जाएगा two into four by three into four pi r cube by sixty four into r cube. तो इस तरह से जो हमें इक्वेशन मिलेगा वो हो जाएगा two into four into pi r cube into three into root three by three into sixty four into root three is equal to hundred. जब हम सॉल्व करेंगे इनको तो मिलेगा हमें pi root three by eight into hundred. अब पाई की वैल्यू होती है थ्री पॉइंट वन फोर और रूट थ्री की वैल्यू होती है वन पॉइंट सेवन। तो ये वैल्यू हम रख दें three point one four into one point seven by eight into hundred, तो हमें जो वैल्यू मिलेगी वो हो जाएगी सिक्सटी एट परसेंट। तो इस तरह से जो अंतःकेंद्रीय घनी कोशिका होगी उसकी संकुलन क्षमता होगी 68 परसेंट। तो तीनों ही सरल घनीय एकक कोशिका, फलक केंद्रीय एकक कोशिका और अंतःकेंद्रीय घनी एकक कोशिका, इन तीनों की तुलना करें तो हम पाते हैं कि सबसे ज़्यादा जो संकुलन क्षमता होती है वह फलक केंद्रीय एकक कोशिका की होती है 74 परसेंट। आइए अब जानते हैं एकक कोशिका विमाओं संबंधी गणनाएं। एकक कोशिका विमाओं की यदि हमें जानकारी हो तो इसकी सहायता से हम एकक कोशिका का आयतन ज्ञात कर सकते हैं। यदि हमें पदार्थ का द्रव्यमान ज्ञात हो तो हम पदार्थ का एकक कोशिका का घनत्व ज्ञात कर सकते हैं। यदि एकक कोशिका का घनत्व ज्ञात हो तो हम किसी एक परमाणु का द्रव्यमान भी ज्ञात कर सकते हैं। और ये यदि एक परमाणु का द्रव्यमान ज्ञात हो तो हम एवोगैड्रो स्थिरांक संबंधी गणनाएं भी कर सकते हैं। तो चलिए हम जानते हैं कि एकक कोशिका के घनत्व की यदि हमें गणना करनी है तो वो हम कैसे कर सकते हैं। यदि हमारे पास एक घनी क्रिस्टल जालक है और मान लीजिए कि एक्स किरण विवर्तन के द्वारा इसकी जो कोर की लंबाई है वो ए ज्ञात हुई है, और पदार्थ का जो घनत्व है उसे हम डी से रिप्रेजेंट करते हैं, स्मॉल डी से। साथ ही जो पदार्थ का मोलर द्रव्यमान है वो है कैपिटल एम के द्वारा हम रिप्रेजेंट करते हैं। अब हमें ज्ञात करना है एकक कोशिका का आयतन। तो हम जानते हैं आयतन जो घनी जालक होता है उसके लिए आयतन होगा कोर जो लंबाई है उसका क्यूब। तो यहाँ पर हो जाएगा जो एकक घनी कोशिका होगी उसकी, उसका आयतन हो जाएगा ए क्यूब के। और इस तरह से एकक कोष्ठिका का द्रव्यमान क्या होगा? द्रव्यमान होगा एकक जो इकाई कोशिका है उसमें उपस्थित कुल परमाणुओं की संख्या गुणा एक परमाणु का द्रव्यमान। तो इस तरह से यानी कि कुल कणों की संख्या यदि हम कैपिटल जेड से शो करें और पदार्थ या एक परमाणु के द्रव्यमान को हम स्मॉल एम से शो करते हैं, तो एकक कोष्ठिका का जो द्रव्यमान होगा उसे हम लिखेंगे जेड इंटू एम। अब जो एम है यानी कि एक कण का द्रव्यमान हम किस तरह से ज्ञात करेंगे, यानी कि जो स्मॉल एम है उसको कैसे निकाल सकते हैं? उसको हम निकाल सकते हैं जो पदार्थ का मोलर द्रव्यमान है यानी कि कैपिटल एम में एवोगैड्रो संख्या को से भाग देकर। तो इस तरह से ये जो मोलर द्रव्यमान एस स्मॉल एम होगा वो हो जाएगा capital M by N A. तो और इस तरह से अब हम बड़ी आसानी से घनत्व यानी कि स्मॉल डी की गणना कर सकते हैं। तो घनत्व बराबर होगा एकक कोष्ठिका, है ना, क्योंकि घनत्व का सूत्र होता है द्रव्यमान बटे आयतन, मास बाय वॉल्यूम। तो यहाँ पर हम लिखेंगे d is equal to यहाँ पर एकक कोष्ठिका का द्रव्यमान, ये जो हमने निकाला है capital Z into small M by जो एकक कोष्ठिका का आयतन यानी कि ए का क्यूब। यहाँ पर हम स्मॉल एम के स्थान पर capital M by N A भी लिख सकते हैं। तो हमारा जो d is equal to मिल जाएगा Z M capital M by A cube into N A. तो इस सूत्र की सहायता से हम एकक कोष्ठिका की घनत्व की गणना कर सकते हैं।